नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि या फिर लगन के लिए शुक्र का जो महत्व होता है वो कितना होता है, या फिर शुक्र जो है वो हर भाव में उसके जो प्रभाव है, उसके जो परिणाम है वो किस प्रकार से मिलते हैं, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। जैसे कि जो शुक्र है वो मिथुन राशि या फिर लगन के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण ग्रह होता है, क्योंकि यह आपका पंचमेश भी है और व्ययेश भी है, जिस वजह से शुक्र जो शुक्र जो है वो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो सबसे पहले हम जानकारी लेंगे कि प्रथम भाव में शुक्र का जो प्रभाव होता है वो किस प्रकार का होता है। यदि आपके प्रथम भाव में यदि शुक्र है तो वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। ऐसी जो कुंडली होती है इसे लकी कुंडली भी कहा जा सकता है, क्योंकि ये जो शुक्र है वो आपका जो व्यक्तित्व है, आपका जो सौंदर्य है वो काफ़ी अच्छा बनाता है। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वह काफ़ी नीट एंड क्लीन रहने वाले होते हैं। फैशन के प्रति इनकी इनका जो अट्रैक्शन होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। इनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व है वो काफ़ी ज़्यादा मैग्नेटिक होता है। इनकी जो इंटेलेक्ट लेवल होती है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। स्कूल कॉलेजेस की जो शिक्षा या फिर एजुकेशन है वो का वो भी काफ़ी ईजिली पूरे करते हुए नजर आते हैं। उसी प्रकार धन के मामले में, में भी ये जो व्यक्ति होते हैं काफ़ी ज़्यादा मतलब फाइनेंशियली भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। आर्टिस्टिक नेचर होता है, नृत्य नाट्य कला चित्रपट संगीत इनके इनका जो अट्रैक्शन होता है वो भी काफ़ी इनमें देखा जा सकता है। उसी प्रकार मल्टीपल रिलेशनशिप में भी ऐसे जो व्यक्ति हैं वो आ सकते हैं। सौंदर्य के प्रति इनका जो अट्रैक्शन होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जाता है। उसके बावजूद ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो धार्मिक या फिर आध्यात्मिक भी होते हैं। तो ऐसे मतलब यदि आपके प्रथम भाव में जो यदि शुक्र होगा तो थोड़ा सा डेलिकेसी डेलिकेसी इनके जो पूरा जो व्यक्तित्व है उनमें देखा जा सकता है। तो ये बात इनमें देखी जा सकती है। भाग्य का साथ है जो वो वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से इनको मिलता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो शुक्र यदि आपके लगन में मत या फिर आपके प्रथम भाव में मिथुन राशि का होगा तो ऐसे जो कुंडली होती है काफी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होती है। भाग्य का साथ इनको काफी अच्छे तरीके से मिलता है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कि शुक्र यदि आपके द्वितीय भाव में होगा, द्वितीय भाव का यदि कर्क राशि का यदि शुक्र है तो वो काफी अच्छा माना जाएगा। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं उनकी जो वाणी होती है वो काफी अच्छी होती है। वाणी का मतलब इनका जो बोलना होता है वो काफी अच्छा होता है, या फिर डिप्लोमेटिक नेचर इनमें काफी अच्छा देखा जाता है। इनको पैसे की कभी कमी नहीं होती, हमेशा कहीं ना कहीं से तो पैसे मिलते ही रहते हैं। वाणी भी काफी अच्छे होते हैं और उसी के उसी से रिलेटेड इनका जो मतलब करियर है वो भी देखा जा सकता है। बचपन भी काफी अच्छे तरीके से गुजरता है। अब यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। अब देखिए कि जैसे कि कर्क राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, पुनर्वसु, पुष्य और आश्लेषा। तो पुनर्वसु और पुष्य नक्षत्र में यदि शुक्र है तो वो काफी अच्छा माना जाएगा। यदि आश्लेषा नक्षत्र में है तो थोड़ा बहुत मतलब यहाँ पर दो तीन बातें हैं। यदि आश्लेषा नक्षत्र में यदि शुक्र होगा तो जो संतान का सुख है सुख है उसमें छोटे मोटे प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। खास करके यदि किसी स्त्री की कुंडली है तो इसमें इस प्रकार की जो बातें हैं वो देखी जा सकती है। उसी प्रकार रिलेशनशिप के मामले में भी प्रॉब्लम आ सकते हैं, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो यदि आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो और इस प्रकार के अगर योग है, मतलब अगर आपके द्वितीय भाव में कर्क राशि का शुक्र है तो आपको उससे लाभ काफी मिलता हुआ नजर आता है। तो शुक्र यदि आपके द्वितीय भाव में होगा तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो काफी लकी होते हैं। इनको खान पान के जो मामले में भी काफी अच्छे जो खान पान, मतलब बाहर का जो खाना है, चटपटा खाना या फिर होटल होटल का खाना वगैरह, होटल रेस्टोरेंट का खाना इन्हें काफी ज्यादा पसंद आता है। इनका जो पूरा व्यक्तित्व है, जो आंखें होती है वो खास देखी जा सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो व्यक्ति होते हैं वो पैसे के मामले, फाइनेंस के मामले में काफ़ी ज़्यादा आगे रहते हैं और इन्हें रिलेशनशिप का सुख भी काफ़ी अच्छे तरीके से मिल पाता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो द्वितीय भाव का ये जो शुक्र है वो काफ़ी अच्छा माना जाता है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, यदि आपके द्वितीय भाव में कर्क राशि का शुक्र है तो आपके जो संतान होंगे उनमें कन्या संतान संतति का संतति थोड़ी ज़्यादा हो सकती है। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि जो शुक्र है वो यदि आपके तृतीय भाव में होगा सिंह राशि का, तो तृतीय भाव का यदि सिंह राशि का शुक्र है तो इन्हें घूमना फिरना ज्यादा पसंद आता है, पिकनिक पर जाना या फिर ट्रैवलिंग करना इन्हें काफी ज्यादा पसंद आता है। भाई बहनों का जो सुख है होता है वो भी काफी अच्छे तरीके से मिलता हुआ नजर आता है। एक जगह पर ऐसे जो व्यक्ति हैं नॉर्मल टिकते नहीं, इनको घूमना फिरना जैसे मैं शुरुआत से कह रहा हूँ वो काफी पसंद आता है। उसी प्रकार यह जो शुक्र है वो विवाह सुख के लिए अच्छा माना नहीं जाता। विवाह सुख में खास करके यदि यह शुक्र मघा नक्षत्र का होगा, मतलब सिंह राशि में करीबन तीन नक्षत्र आते हैं, मघा, पूर्वा और उत्तरा। तो यदि मघा नक्षत्र में यदि शुक्र है वो तो अच्छा नहीं माना जाता, खास करके विवाह सुख के मामले में। उसी प्रकार मघा नक्षत्र में यदि शुक्र है तो संतान सुख के मामले में खास करके जो जब भी महिला गर्भवती होती है उस समय ये जो मघा नक्षत्र का शुक्र है वो अच्छा नहीं माना जाता, प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन डिलीवरी के समय हो सकते हैं। लेकिन मोटे तौर पर अगर, और ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो दिल के बहुत सॉफ्ट नेचर होते हैं, मतलब इनमें डिसिप्लिन नेचर या फिर एम्बिशियस नेचर या फिर हार्ड वर्किंग वगैरह ये जो बातें हैं वो थोड़ी कम देखी जा सकती है। लेकिन आ, स्कूल और कॉलेजेस का जो शिक्षा होती है वो इसमें काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं। तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो थोड़े से सॉफ्ट हार्टेड होते हैं, लेकिन इनके समाज में इनकी जो इमेज होती है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो तृतीय भाव में सिंह राशि का जो शुक्र होता है उसका जो परिणाम होता है वो मिला जुला देखा जा सकता है। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके चतुर्थ भाव में कन्या राशि का होगा। देखिए शुक्र यदि चतुर्थ भाव में है तो वो स्वयं के भाव में होता है, चाहे वो किसी भी राशि में हो, लेकिन यह जो शुक्र है वो आपको घर गाड़ी का सुख जो होता है वो बहुत ही अच्छे तरीके से देता है। और ये जो जातक होते हैं इनका जो इंटरेक्शन होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। नॉर्मली देखा जाता है कि यदि चतुर्थ भाव में शुक्र है तो पैसे के मामले में कभी कमी नहीं होती, इनका घर इनको घर का जो सुख है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। हालांकि ये जो सुख है मैं अधिभौतिक सुख के प्रति बोल रहा हूँ, फैमिली का जो सुख है उसमें कम ज़्यादा हो सकता है। खास करके यदि कन्या राशि का यदि शुक्र है तो इन पर माँ का जो प्रभाव होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं थोड़े प्रैक्टिकल होते हैं, मतलब पैसे कहाँ पर खर्च करने हैं, कैसे खर्च करने हैं, किस तरह से खर्च करने हैं, वो उनको अच्छी तरह से मालूमात होते हैं। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं घर के प्रति इनका जो अटैचमेंट होता है वो काफ़ी ज़्यादा देखा जा सकता है। लेकिन यहाँ पर एक बात है कि यहाँ पर यदि शुक्र के साथ यदि अन्य कोई पाप ग्रह होगा, शनि होगा, रवि होगा, मंगल होगा, राहु केतु, हर्षल नेपच्यून होगा, तो फिर मतलब युति केंद्र प्रतियोग में होंगे तो फिर इनको विवाह सुख मिलना करीबन कठिन हो जाता है। लेकिन बाकी की जो भी बातें हैं जो मैंने कही कही कि फैमिली सुख के मामले में या फिर नॉर्मली पूछा जाता है कि मेरा घर या फिर गाड़ी, तो ऐसी जो बातें हैं वो आपको सभी प्रकार के जो सुख है वो मिल सकते हैं। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कि शुक्र यदि आपके पंचम भाव में होगा तो पंचम भाव का जो शुक्र है वो स्वयं की राशि में है, तो ऐसी जो कुंडली होती है वो काफी भाग्यवान आप कह सकते हो, लकी कुंडली कह सकते हो। इनको करीबन सभी प्रकार के जो सुख है वो मिलते हुए नजर आते हैं। खास करके कि रिलेशनशिप के मामले में ये जो शुक्र है वो काफी ज्यादा पॉजिटिव होता है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं रिलेशनशिप के, इनका रिलेशनशिप नॉर्मली सक्सेसफुल सक्सेस देखा जाता है रिलेशनशिप में। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं अगर शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो काफी अच्छे लाभ इनको मिलते हुए नजर आते हैं। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं इनका जो शिक्षा जो होती है वो भी काफी अच्छे तरीके से पूरी होती है। उसी प्रकार आ, खास करके ऐसे जो व्यक्ति होते हैं मतलब जिनका पंचम भाव में यदि तुला राशि का यदि शुक्र है तो फिर बॉलीवुड, आर्टिस्टिक या फिर ड्रामा ऐसे जो करियर है उसमें ये जो व्यक्ति होते हैं जीवन में काफी आगे बढ़ते हैं। भाग्य का साथ इन्हें काफी अच्छा मिलता है। धार्मिक या फिर आध्यात्मिक भी इनका जो रुख होता है वो देखा जा सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो यदि आपके पंचम भाव में शुक्र होगा तुला राशि का तो वो अच्छा माना जाएगा। अब यहाँ पर विशाखा नक्षत्र में यदि शुक्र है तो संतान सुख में ये प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन दे सकता है, खास करके महिला वर्ग के लिए। तो इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो लग्नेश यदि यदि ये जो शुक्र यदि आपके पंचम भाव में होगा, मतलब पंचमेश यदि पंचम भाव में होगा तो वो काफी ज्यादा शुभ फलदायी माना जाएगा। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके षष्ठ भाव में होगा, देखिए शुक्र यदि षष्ठ भाव में होगा वो तो नॉर्मली वो अच्छा माना नहीं जाता, क्योंकि जो शुक्र का जो षष्ठ भाव है वो शुक्र का अपना भाव माना नहीं जाता। तो इसके ऊपर थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। तो यहाँ पर देखिए यदि वृश्चिक राशि का शुक्र है तो इनमें दो तीन बातें हैं, इसके ऊपर थोड़ा सा आपको गौर करना होगा। पहले तो बात, इनको जो रिलेशनशिप का जो सुख होता है वो नहीं होता। मल्टीपल रिलेशनशिप में ऐसे जो व्यक्ति है वो आ सकते हैं, तो उससे थोड़ा सा बचना होगा, क्योंकि रिलेशनशिप का सुख पूरी तरह से नहीं मिलता। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में भी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, खास करके जो महिला वर्ग होंगे उनके लिए जो गायनक कॉम्प्लिकेशंस रहते हैं, मतलब महिलाओं के संदर्भ में जो भी प्रॉब्लम है स्वास्थ्य के बारे में वो होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा होती है। खास करके वृश्चिक राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, विशाखा, अनुराधा और ज्येष्ठा। तो यदि विशाखा और ज्येष्ठा नक्षत्र में शुक्र है तो वो अच्छा बिल्कुल भी न माना नहीं जाता। अब यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि स्वास्थ्य के बारे में परेशानियां हो सकती है, किडनी रिलेटेड इश्यूज वगैरह हो सकते हैं। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति विवाह सुख का मिलना करीबन कठिन हो जाता है, खास करके यदि इस शुक्र के साथ और कोई अन्य कोई अन्य कोई पाप ग्रह होगा, मतलब रवि, मंगल, हर्षल, नेपच्यून, शनि भी होगा, तो भी ये जो शुक्र है विवाह सुख में या फिर आपके स्वास्थ्य के बारे में भी बड़े प्रॉब्लम या फिर दिक्कतों में आपको ला सकता है। लेकिन यदि यहाँ पर वृश्चिक राशि में अकेला शुक्र है और वो ठीक ठाक होगा तो फिर विवाह सुख में आपका लव मैरिज होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। अब यही बात यदि पंचम भाव में भी स्वयं के राशि में शुक्र होगा तो विवाह विवाह सुख, खास करके जो विवाह है वो प्रेम विवाह होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। इसके बाद यदि जो शुक्र है ये शुक्र यदि आपके सप्तम भाव में होगा तो सप्तम भाव में ये धनु राशि का जो शुक्र है, खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनका जो व्यक्तित्व है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है, उनका जो सौंदर्य है वो काफी पर्सनालिटी है वो काफी अच्छी देखी जा सकती है। लेकिन धनु राशि में यदि शुक्र आपके सप्तम भाव में होगा तो वो आपका आपके विवाह सुख के लिए अच्छा माना नहीं जाता। विवाह सुख में प्रॉब्लम आ सकता है, खास करके मूल नक्षत्र में यदि शुक्र है तो यहाँ पर दो बातें हैं वो आपको इसके अनुभव आ सकते हैं। यदि मूल नक्षत्र में यदि शुक्र है तो पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें और आप में जमने के नहीं जम सकती या फिर उनके स्वास्थ्य के बारे में परेशानियां हो सकती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, यदि धनु राशि के मूल नक्षत्र में यदि शुक्र आपके सप्तम भाव में होगा तो ये कंपलसरी है कि आपको संतान सुख में ये दिक्कतें दे सकता है। कभी कभी इस ऐसा भी होता है कि संतान न होना इस हद तक बातें जा सकती है। हालांकि इसके लिए कुंडली की बाकी की जो भी बातें हैं वो वो देखनी ज़्यादा आवश्यक होती है, लेकिन ये जो मुद्दा है वो भी थोड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो सप्तम भाव का जो धनु राशि का शुक्र है वो विवाह सुख के लिए अच्छा नहीं माना जाता। लेकिन जो अभी मैंने बात की कि यदि मूल नक्षत्र में यदि शुक्र हो तो ऐसे जो व्यक्ति जिन्हें आध्यात्मिक प्रगति करनी है इनके लिए जो शुक्र है वो बहुत ही अच्छा माना जाता है। उसी प्रकार यदि शुक्र आपके अष्टम भाव में होगा तो अष्टम भाव का जो शुक्र है वो मकर राशि का शुक्र है, तो पंचमेश अष्टम भाव में या फिर व्ययेश अष्टम भाव में, तो ये जो शुक्र है विवाह सुख के लिए बिल्कुल भी अच्छा माना नहीं जाता, विवाह सुख में प्रॉब्लम आ सकती है। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं विवाह सुख में ये बातें हो सकती है, इनके और इनके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं इनमें खासा डिफरेंस देखा जा सकता है। वो पर्सनालिटी में हो सकता है, एजुकेशन बैकग्राउंड में हो सकता है, फाइनेंशियल स्टेटस में हो सकता है, सौंदर्य में हो सकता है, या फिर डिफरेंट कास्ट कम्युनिटी में हो सकता है। ये मतलब इन सभी में, इस सभी कैटेगरी में किसी एक में ऐसा कोई डिफरेंस हो सकता है जो कि दिखाई दे, तो ये बात इनमें थोड़ी देखी जा सकती है। इनका जो विवाह है वो थोड़ा लेट हो सकता है और संतान का और इनके में जो प्रॉब्लम ऑफ कम्युनिकेशन होते हैं वो हो सकते हैं। तो ये जो शुक्र है वो अच्छा नहीं माना जाता। लेकिन और यदि आपके दशम, यदि आपके अष्टम भाव में मकर राशि का यदि शुक्र है तो आपको मिलने वाले जो इन लॉज होंगे, आप, आपके जो ससुराल के लोग होंगे वो काफ़ी मतलब हेल्दी होंगे फाइनेंशियली। तो ये बात थोड़ी अच्छी है या फिर सकारात्मक है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके भाग्य भाव में होगा तो देखिए भाग्य भाव में जो शुक्र है वो काफी अच्छा माना जाएगा, लेकिन धार्मिक या फिर आध्यात्मिक कसौटी पर। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं भगवान को मानने वाले होते हैं, उनको कुछ अच्छे इसके बारे में कुछ अच्छे इंट्यूशंस भी आते हैं या फिर कुछ अच्छे अनुभव भी आते हैं। ऐसे जो व्यक्ति सीधे सीधे चलने वाले होते हैं, या मतलब जीवन में, जीवन के प्रति इनका जो रुख होता है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव देखा जा सकता है। लक फैक्टर भी इनमें काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। खास करके यदि ऐसे लोग शेयर मार्केट में अगर यदि ट्रेड करते हैं तो उनको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। रिलेशनशिप के मामले में भी ये जो शुक्र है वो काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी माना जाता है। इनका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, परदेश गमन जिसे हम कहते हैं वो भी इसमें होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो शुक्र है आपके यदि भाग्य भाव में कुंभ राशि का होगा तो वो शुभ फलदायी माना जाएगा। इसके बाद यदि शुक्र आपके दशम भाव में होगा, शुक्र जो दशम भाव में होगा तो वो मीन राशि का होगा। मीन राशि का शुक्र उच्च का माना जाता है, लेकिन विवाह सुख के लिए जो शुक्र है वह शुभ फलदायी माना नहीं जाता। यदि किसी अन्य पाप ग्रह मतलब रवि, शनि, हर्षल, नेपच्यून और राहु केतु के यदि युति के अंदर प्रतियोग में यह शुक्र होगा तो विवाह सुख मिलना करीबन कठिन हो जाता है। लेकिन ऐसे जो व्यक्ति होते हैं कला क्षेत्र में काफी ज्यादा आगे बढ़ सकते हैं, आर्टिस्टिक, आर्टिस्टिक जो भी फील्ड है उसमें काफी आगे बढ़ सकते हैं। उसी प्रकार उनका जो कार्य क्षेत्र होगा वो थोड़ा मतलब नाजुक होगा, मतलब ज्यादा हार्ड वर्किंग वो ऐसे जो व्यक्ति है वो देखे नॉर्मली नहीं जाते। लेकिन करियर के मामले में ये जो व्यक्ति है वो काफी आगे बढ़ सकते हैं और खास करके इनकी जो संतान होगी, संतान का सुख इन्हें काफी अच्छा मिल सकता है और इनकी जो संतान है वो जीवन में काफी आगे बढ़ सकते हैं। खास, खास करके वही जो आर्टिस्टिक फील्ड है उससे ज्यादा रिलेट करने वाली हो सकती है, या फिर उनका जो मूलभूत ढांचा है वो आर्टिक, आर्टिस्टिक फील्ड से ज्यादा रिलेट करने वाला होगा इनके संतान के मामले में। तो संतान का जो सुख है वो काफी अच्छा मिल सकता है। उसी प्रकार यदि शुक्र आपके लाभ भाव में होगा, देखिए शुक्र यदि आपके लाभ भाव में, लाभ भाव में मेष राशि का होगा तो वो नॉर्मली अच्छा माना जाता है। मतलब ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो इनका जो रहन सहन होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। इनकी जो पूरी पर्सनालिटी होती है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। मित्र जो परिवार है उनसे उनको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। अब यहाँ पर देखिए जो शुक्र है वो यदि मेष राशि का होगा तो इनका भी मतलब प्रेम विवाह होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बनती है। हालांकि यहाँ पर तीन नक्षत्र आते हैं, अश्विनी, भरणी और कृतिका। तो कृतिका नक्षत्र में यदि शुक्र होगा तो संतान सुख के लिए यह बिल्कुल भी अच्छा माना नहीं जाता। संतान सुख में यह भारी प्रॉब्लम कर सकता है, मतलब मिसकंसेप्शन होना, मिसकंसीव होना, इस प्रकार की जो बातें या फिर एबॉर्शन वाली जो बातें हैं वो होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बनती है। विवाह सुख में भी ये जो शुक्र यदि कृतिका नक्षत्र में होगा वो अच्छा माना नहीं जाएगा। उसी प्रकार यदि मेष राशि में अन्य नक्षत्र में किसी पाप ग्रह के साथ यदि शुक्र होगा तो भी वो विवाह सुख के लिए शुभ फलदायी माना नहीं जाता। उसी प्रकार यदि शुक्र आपके व्यय भाव में वृषभ राशि का होगा तो वृषभ जो राशि है वो शुक्र की अपनी राशि है। तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं, हालांकि ये जो शुक्र है वो एक धार्मिक या फिर आध्यात्मिक प्रगति के लिए बहुत ही अच्छा माना माना जाएगा, लेकिन जो सांसारिक सुख के लिए ये जो वृषभ राशि का जो शुक्र है वो बिल्कुल भी अच्छा माना नहीं जाता, यद्यपि वो स्वयं के राशि में है लेकिन अच्छा माना नहीं जाता। उसी प्रकार जो संतान सुख के मामले में भी ये जो शुक्र है वो अच्छा माना नहीं जाता। देखिए यहाँ पर वृषभ राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, कृतिका, रोहिणी और मृगशीर्ष। तो कृतिका नक्षत्र का जो शुक्र होगा वो किसी भी मायनों में अच्छा माना नहीं जाएगा, मतलब संतान सुख के मामले में, विवाह सुख के मामले में, किसी भी मामले में, और ऐसे जो व्यक्ति वो थोड़ा स्ट्रिक्ट नेचर के होते हैं। उसी प्रकार यदि रोहिणी या फिर मृगशीर्ष नक्षत्र में होगा तो खास करके ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो एंजॉइंग मेंटालिटी के होते हैं, खर्चे ज़्यादा करने वाले होते हैं और कभी कभी यह भी होता है कि ज़्यादा खर्च करने की वजह से जीवन में बहुत बड़े तकलीफ का इनको सामना करना पड़ सकता है। लेकिन इस शुक्र के साथ यदि गुरु है या फिर शनि है तो इनकी जो आध्यात्मिक प्रगति है, खास करके गुरु शनि और शुक्र की यदि युति आपके व्यय भाव में वृषभ राशि में होगी तो इनका जो इनकी जो आध्यात्मिक प्रगति है वो काफ़ी अच्छी बनती है। सिर्फ यहाँ पर ये एक, एक बात है कि संतान सुख में यह अच्छा माना नहीं जाएगा। कभी-कभी फाइनेंशियली भी ऐसे जो व्यक्ति होते हैं जीवन में काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये था शुक्र यदि मिथुन राशि के लिए या फिर लगन के लिए हर एक भाव में किस प्रकार से प्रभाव देगा इसके बारे में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।